Hello everyone, welcome to my YouTube channel AH Helpline. कैसे हैं आप लोग? IGNOU ने दिसंबर इक्कीस टर्म Exam Result का आज एक और अपडेट पब्लिश कर दिया है और यह रिजल्ट का 14th Update पब्लिश किया गया है, जिसमें बहुत सारे सब्जेक्ट के रिजल्ट डिक्लेयर किए गए हैं। मैंने आज काफ़ी स्टूडेंट का रिजल्ट चेक किया और बहुत लंबा लिस्ट है जिसका जिसका रिजल्ट डिक्लेयर किया गया। तो आप लोग भी अपना रिजल्ट चेक कर लो, देखो आप लोग का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है या नहीं किया गया। लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। जो भी स्टूडेंट का जिस भी पेपर का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया होगा नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। अच्छी बात यह भी है कि रिवैल्यूएशन का भी एक और अपडेट आ गया है। जो भी स्टूडेंट ने रीचेकिंग के लिए अप्लाई किया था वो लोग भी अपना अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। देखो आप लोग का रीचेकिंग का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है या नहीं किया गया है। हालांकि रीचेकिंग का बहुत कम ही अपडेट आया हुआ है, आ, कुछ ही स्टूडेंट का मैंने चेक किया, लेकिन फिर भी आप लोग अपना रिजल्ट चेक कर सकते हो। देखो रीचेकिंग का रिजल्ट आपका डिक्लेयर हुआ है या नहीं हुआ है। यहाँ पे स्टेटस अभी 7 जून तक शो करा है, जो कि पहले 2 जून तक शो करा था, यानी कि 5 दिन का रिजल्ट अपडेट किया गया है। ना एक और इंपॉर्टेंट चीज मैं बताना चाहूंगा रिजल्ट का प्रूफ दिखाने से पहले अनफेयर मीन केस के बारे में, क्योंकि अब अनफेयर मीन केस का लेटर आना स्टार्ट हो गया है। आप लोग को नहीं पता तो मैं आपको बता दूं कि देखो अभी तक 14 अपडेट हुए हैं, बहुत सारे स्टूडेंट के रिजल्ट डिक्लेयर कर दिए गए हैं, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट का रिजल्ट पेंडिंग भी है। और पेंडिंग रहने का एक वजह यह भी हो सकता है कि अगर आपके पास आपके ऊपर अनफेयर मीन केस लगा हो तो फिर आपका रिजल्ट डिक्लेयर नहीं किया जाएगा। ठीक है, रिजल्ट के पोर्टल में भी ये चीज़ क्लियरली मेंशन कर दिया जाता है कि in case any student is found to be book under unfair means the result of the particular student will be cancel. ठीक है, तो ये भी वजह हो सकता है, लेकिन मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि जितने भी स्टूडेंट के ऊपर अनफेयर आई मीन जितने भी स्टूडेंट का रिजल्ट पेंडिंग बचा हुआ है सबके ऊपर अनफेयर मीन केस ही लगा हुआ है, ऐसा भी नहीं है। लेकिन हाँ, ये भी वजह हो सकता है और ये भी वजह होता है क्योंकि स्टूडेंट के पास अब अनफेयर मीन केस का लेटर आना स्टार्ट हो गया। मैं इसको थोड़ा सा संक्षेप में बता देना चाहूंगा कि देखो बाकी अदर यूनिवर्सिटी में अगर आप चीटिंग करते हुए पकड़े जाते हो, कॉपी करते हुए पकड़े जाते हो, तो आपका आंसर शीट लेकर रख दिया जाता है। लेकिन IGNOU में ये एक चीज रूल है कि आपके ऊपर अनफेयर मीन केस लग जाता है, यानी कि आपने अनफेयर तरीके से एग्जाम दिया। कब कब होता है? जब दो फ्रेंड ने एक दूसरे से कॉपी किया, सेम टू सेम, एग्जामिनर ने चेक कर लिया, तो उनके ऊपर अनफेयर मीन केस लगेगा, उनका रिजल्ट होल्ड पे रख दिया जाएगा। अगर आपने एग्जामिनेशन हॉल में मोबाइल लेके बैठे हो, चीटिंग कर रहे हो, कोई चिट लेके बैठे हो, चीटिंग कर रहे हो, बुक लेके बैठे हो, चीटिंग कर रहे हो, तो भी आपके ऊपर अनफेयर मीन केस लगता है। लेकिन अगर एग्जामिनेशन हॉल में ऐसा कुछ हुआ, टीचर ने आपको कहीं पे साइन करवाया है तभी अनफेयर मीन केस लगता है, या टीचर ने आपके ऊपर चार्ज लगाया तभी, जो इन्विजिलेटर होते हैं वो उन्होंने चार्ज लगाया तभी अनफेयर मीन केस लगता है। ज़्यादातर स्टूडेंट का तभी अनफेयर मीन केस लगता है जब वो आई मीन दो स्टूडेंट एक दूसरे से कॉपी करते हुए पकड़े जाते हैं, उनका दोनों का आंसर शीट सेम हो जाता है, तब उनके ऊपर अनफेयर मीन केस लगता है और आपके पास एक लेटर आता है और आपका रिजल्ट को होल्ड पे रख दिया जाता है। तो क्योंकि अभी अनफेयर मीन केस लेटर आना स्टार्ट हो गया है, तो अगर आपका रिजल्ट डिक्लेयर नहीं हुआ है तो आप एक मतलब सोच लो कि आपने कुछ ऐसा कुछ तिग्रम तो नहीं किया था। अगर ऐसा किया होगा तो फिर आपका रिजल्ट उस वजह से भी होल्ड हो सकता है या फिर आपका रिजल्ट पेंडिंग होगा, दोनों ही वजह हो सकता है। लेकिन लेटर आना स्टार्ट हो गया तो मैं आप लोग को बता देना चाहूँगा बस। खैर अब हम लोग रिजल्ट का प्रूफ के ऊपर बात कर लेते हैं। जो जो पेपर का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है, M E C zero seven का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया, हंड्रेड में ट्वेंटी टू मार्क्स आए हैं। Date of updation on website 7 June show कर रहा है। उसके अलावा M S O zero two का Result डिक्लेयर किया गया। काफ़ी दिनों से पेंडिंग था, शिलोंग रीजन में तो डिक्लेयर ही नहीं हो रहा था, लेकिन इसका डिक्लेयर किया गया। हंड्रेड में फोर्टी वन मार्क्स आए हैं। Date of updation on website सात जून शो करा, ठीक है। M S O zero two का I mean बहुत रीजन का पेंडिंग बचा हुआ था, लेकिन शिलोंग का कुछ ज़्यादा ही दिनों से पेंडिंग था, डिक्लेयर ही नहीं हो रहा था, लेकिन अभी डिक्लेयर किया गया। उसके अलावा एक और Student का M S O E zero two declare हुआ है, हंड्रेड में फोर्टी सिक्स मार्क्स आए हैं। Date of updation on website सात जून शो कर रहा है। आ, उसके अलावा हाँ ये तीनों पेपर का Result डिक्लेयर किया गया, कुछ शिलोंग के हैं, एक दिल्ली का है और एक भोपाल का है, ठीक है। Revaluation Result भी डिक्लेयर किया गया है एक Student का। पहले उनका 53 मार्क्स आया हंड्रेड में, उसके बाद से रीचेकिंग के बाद से उनका मार्क्स बढ़ गया और अब हो गया हंड्रेड में 58। पहले हुआ था 53 और अब हो गया 58, यानी कि पाँच मार्क्स इंक्रीज हुआ है। तो Revaluation में ऐसे ही होता है कि अगर आपका मार्क्स इंक्रीज होता है तभी काउंट होता है, अगर डिक्रीज होता है तो वो काउंट नहीं होता है। तो अभी Revaluation का तो अभी जस्ट अपडेट आना स्टार्ट ही हुआ है। अभी जो जो ड्रास्टिकली मार्क्स इंक्रीज होता है, आई मीन किसी का पहले पाँच आया और बढ़ के पचास हो गया, वैसा अभी Result देखने को नहीं मिला है, लेकिन अगर मिलेगा तो मैं आप लोग को प्रूफ के तौर पर दिखाऊंगा, तभी आप लोग को पता चलेगा कि यहाँ पे किस तरीके का गेम चल रहा है एंड पेपर चेकिंग के नाम पे I mean लूट रहे हैं बस। खैर, तो रीचेकिंग का भी Result डिक्लेयर हो गया है, यहाँ पे देख लो, आप लोग भी अपना रीचेकिंग का Result चेक कर सकते हो, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। जहां तक मैं ग्रेड कार्ड का बात करूं तो ग्रेड कार्ड अभी अपडेट नहीं हुआ है। ग्रेड कार्ड का स्टेटस दो जून ही शो कर रहा है, यानी कि जो भी Student का Result आज के अपडेट में डिक्लेयर किया गया है उनका मार्क्स अभी ग्रेड कार्ड में ऐड नहीं किया गया। और ग्रेड कार्ड में अभी बहुत इशू चल रहा है, ग्रेड कार्ड में मार्क्स ऐड होने में काफी टाइम लग रहा है, तो थोड़ा सा आप लोग को इंतजार करना पड़ेगा। और जो भी Student का मार्क्स कम आ रहा है वो लोग rechecking and photocopy of answer sheet के लिए अप्लाई कर सकते हैं। Photocopy of answer sheet अभी ट्वेंटी डेज लग जा रहा है आने में एंड रीचेकिंग का Result आने में काफी टाइम लगता है, कम से कम फोर्टी फाइव डेज तो लग ही जाता है जिस दिन आपने अप्लाई किया उस दिन के हिसाब से। ओके, now अब इसके अलावा और कौन कौन से पेपर का Result डिक्लेयर किया गया है? B G S one eighty six का एक अपडेट देखने को मिला, M G S C zero zero two के अपडेट हुए हैं, B G C one zero eight, B C O C one three six के अपडेट हुए हैं, अप्लाइड ओरिएंटेड कोर्स में H E zero one, N C zero one, A C C zero one के अपडेट हुए हैं, M T eight, M T eleven, M T six के अपडेट हुए हैं। उसके अलावा पी एच ई फोर के अपडेट हुए हैं, पी एच ई फोर के अलावा C H E two, C H E five, C H E six के अपडेट हुए हैं। मैनेजमेंट का पेपर में M S fifty four, sixty four, twenty four के अपडेट हुए हैं, M C S two one eight, zero five two, zero five three के अपडेट हुए हैं, M P S C zero one two, zero three, zero two के अपडेट हुए हैं, पेंडिंग बचे हुए थे। अभी देखो अभी तो फोर्टीन अपडेट हो गया है, तो अभी जो भी Student का पेंडिंग बचा हुआ था वही अभी Result डिक्लेयर करना बाकी रह गया और वही अभी डिक्लेयर हो रहा है। एंड मुझे जहाँ तक अभी उम्मीद है नियर अबाउट सेवेंटी थाउजेंड तक Result अभी पेंडिंग बचे हुए हैं और होपफुली वो जल्दी अपडेट कर दिए जाएंगे। उसके अलावा B S O C one zero three, one zero five के अपडेट हुए हैं, M P H zero one five के अपडेट हुए हैं, M S D one five के अपडेट हुए हैं, B C S zero five four के अपडेट हुए हैं, इको टेन इको नाइन का काफ़ी स्टूडेंट का पेंडिंग बचा हुआ था वो अपडेट हुआ है, ई सी टेन का अपडेट हुआ है, टूरिज्म के पेपर में T S zero five zero six zero three update हुए हैं, बी जी का B zero one zero five one zero six one zero four update हुए हैं। तो ये सभी रिजल्ट के अपडेट मुझे देखने को मिले हैं, आप लोग भी अपना रिजल्ट चेक कर लो, देखो आप लोग का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है या नहीं किया गया। ना एक और इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बताना चाहूँगा, जो भी स्टूडेंट का रिजल्ट अभी पेंडिंग है तो अभी एग्जाम फॉर्म फिलअप करने का लास्ट डेट भी 25 जून है। तो IGNOU की तरफ से रूल ये होता है कि अगर मान लो आपका रिजल्ट पेंडिंग है और एग्जाम फॉर्म फिलअप करने का लास्ट डेट नज़दीक आ जाए तो आप लोग एग्जाम फॉर्म फिलअप कर सकते हो। और अगर मान लो एग्जाम फॉर्म फिलअप करने के बाद से उस पेपर का रिजल्ट डिक्लेयर हुआ और आप पास हो गए तो फिर आपको एग्जाम देने जाने की जरूरत नहीं है, बस आपका फीस वेस्ट हो जाएगा, ठीक है। तो एज अ सेफ साइड ये करना होगा और ये IGNOU की तरफ से हर बार मतलब नया नया तरीका रहता है I mean पैसा कमाने का, जो भी हो, लेकिन हर बार ऐसा ही होता है कि अगर आपने रीचेकिंग के लिए अप्लाई किया है, सपोज आप कोई पेपर में फेल हो गए हो, रीचेकिंग के लिए अप्लाई किया है, रीचेकिंग का रिजल्ट डिक्लेयर होने में तो अभी काफ़ी टाइम लगेगा जब तक एग्जाम फॉर्म फिलअप करने का लास्ट डेट खत्म हो जाएगा। तो ऐसे में आपको as a safe side exam form fill up कर देना होता है ताकि रीचेकिंग का अगर रिजल्ट डिक्लेयर हुआ और उसमें अगर आप पास हो गए तब आपको एग्जाम देने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर आप पास नहीं हुए तो आपके पास ये ऑप्शन रहेगा एग्जाम देने का। नहीं तो अगर आपने एग्जाम फॉर्म फिलअप भी नहीं किया, रीचेकिंग का इंतजार कर रहे हो और बाद में पता चला कि उसमें पास भी नहीं हुए, तो फिर आप दोनों तरफ से ही मिस हो जाएगा आपको और फिर आपको नेक्स्ट सेशन में छह मंथ बाद एग्जाम देना पड़ेगा, ठीक है ना। तो ये आप लोग गलती मत करना, जो भी स्टूडेंट का रिजल्ट पेंडिंग है अभी फिलहाल एग्जाम फॉर्म फिलअप मत करो, अभी वेट कर लो, 25 जून तक तो एग्जाम फॉर्म फिलअप चल रहा है, उससे पहले तक I mean 20 जून तक वेट कर लो। अगर उस टाइम तक रिजल्ट डिक्लेयर हो जा रहा है तो ठीक है, नहीं डिक्लेयर हो रहा है तो फिर आप लोग एग्जाम फॉर्म फिलअप कर देना, ओके। तो यही सब था इस वीडियो में IGNOU की तरफ से दिसंबर दो इक्कीस टर्म Exam Result का जो आज 14th Update Publish किया गया है उसके बारे में मैं डिटेल इन्फॉर्मेशन दे रहा था। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि उनको भी सभी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर मैं अवेलेबल हूँ, सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ पर भी आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हो। अगर आप AH Helpline चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो तो मेक श्योर आप लोग पहली फुर्सत में चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। So thank you so much for watching this video. Have an awesome day. Thank you so much.